लो दोस्तों तो स्वागत है आपके अपने चैनल सी बीसे यूटियोब चैनल में तो आज हम लोगे स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 8 का इससाइस 2.2 का कॉशन नमबर 7 अगर आपने इससे पहले वाले पार्ट की वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं उपर आई के बटन में भी दे दूंगा आप वहां से देख सकते तो देखते हैं सेवन्थ कुश्चन देखिए किसी तीन नमबर का सम 888 आ रहा है और जो यह तीन नमबर है यह 8 से डिविजबल है यह तीनों 8 से डिविजबल है तो हमें यही पाइंड करना है यही तीन मल्टिपल्स की यह कौन से है जो 888 बना रही है और वो कंजीक्यूटिव भी रहना चाहिए मतलब एक के बाद एक जैसे 1,2,3,4,5,6 ऐसे करके तो चाहिए इसका सल्यूशन देखते हैं यहां कंजीक्यूटिव हम ले लेते हैं एक्स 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 से मल्टिपल होना शाहिए है एक्स प्लस वन एंड एक्स प्लस टू इस इक्पलस टू इस एक्स टू एक्स टीएट यहां से हम लोग एक्स को कॉमा निकाल लेते हैं एक्स प्लस एक्स प्लस वल प्लस एक्स टू इस एक्स टू इस एक्स टू एड एट 8 को डारेक्ट यहां इंटू में है यहां डिवाइड में भेज देते हैं तो हमारी पास आएगा X प्लस X प्लस X 3X हो जाएगा 2 प्लस 1 3 हो जाएगा 888 divided by 8 8 बन जाएगा 8 बन जाएगा 3X 111 में 3 गए हम लोग के पास आएगा 108 यहां से X की वैल्यू 108 divided by 3 तो यहां हमें X की वैल्यू मिल जाती है 3 3 9 3 6 18 यहां हमें X की वैल्यू मिल जाती है 36 यह अभी अंसर नहीं है अंसर इसके आगे भी है हमें मल्टिपल फाइंड करने है यह तो हमने X की वैल्यू फाइंड करने है यहां से हम लोग टेर्फो करते हैं B अंसर इसके वैल्यू फाइंड करने है अंसर इसके वैल्यू फाइंड करने है 8 x plus 1 that is equals to 8 times x x की value 36, 36 plus 1 37 इसकी value क्या होती है 8 x 2 37 296 and 8 into x plus 2 जो की उसकी value होती है 304 यहां से हमको 3 मिल चुके है एक है 304 एक है 288 और एक है 296 तो यह था class 8 का exercise 2.2 का question number 7 अगे वीडियो में हम इसके 8th part को discuss करेंगे तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो subscribe करिएगा Thank you so much for watching Bye झाल झाल